राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है लालची। जब से छोटी मौसी सास की बेटी की शादी पक्की हुई है, तब से निर्मला के मन में हलचल मची हुई है। अभी सोच समझकर उसने निर्णय लिया है और अब मन में पक्का करके बैठी हुई है कि चाहे अब कुछ भी हो जाए, इस बार तो वो अपनी सास मनोरमा जी से बात करके ही रहेगी। उसने अपने पति सुधांशु से बात भी की, पर वो इस चीज के पक्ष में नहीं है, कारण कि मनोरमा जी तिल का तार बना देगी और घर की शांति भंग होगी वो अलग। पर बड़ी मौसी सास के आने के बाद से ही निर्मला के मन में हलचल मच चुकी है। जब भी घर में या रिश्तेदार में कोई प्रोग्राम होना होता है, तब या तो छोटी मासी सास आती या फिर बड़ी मासी सास आती। लेकिन जब भी दोनों में से कोई आती है, कोई नया रीति रिवाज निकाल कर चली जाती है। और सबसे बड़ी बात है कि रीति रिवाज कभी भी खुद के लिए या खुद की बहनों के लिए नहीं निकालती, रीति रिवाज निकालती है बहुओं के परिवार के लिए, या यूं कहे कि निर्मला के परिवार के लिए, तो भी गलत नहीं होगा, क्योंकि दोनों मासी सास के बेटों की तो अभी तक शादी भी नहीं हुई है। तीनों बहनों के परिवार में सिर्फ निर्मला ही है जो मनोरमा जी की बहू बनकर आई है और ऐसे ऐसे रीति रिवाज निकालती है कि सुनकर ही निर्मला का दिमाग खराब हो जाता है। ससुराल की शादी का जो उत्साह रहता है वो मन में पड़ा पड़ा ठंडा ही नहीं बल्कि बर्फ की तरह जम जाता है। अब निर्मला बात करने को तैयार थी, बस इंतजार कर रही थी कि मौसी सास अपने घर जाए और वह सासू माँ से बात कर सके। सुबह की आई हुई मौसी सास रात होने को आई है, लेकिन अभी तक रवाना भी नहीं हुई है। सुबह से लंच डिनर सब कुछ करवा दिया है उन्हें, अब तो रात के दस बजने को आए हैं। निर्मला भी थक चुकी थी, उसे नींद आ रही थी, पर आज तो बात करना जरूरी ही था। आखिर कब तक अपने माता पिता को भी झुकाती रहेगी इन लोगों के सामने। निर्मला की शादी के बाद घर में बड़े मामा जी की बेटी की शादी थी। ससुराल की पहली शादी निर्मला बहुत उत्साह में थी। निर्मला के माता पिता को भी शादी में बुलाया गया था, सो वो भी नियत समय पर आ गए थे। पर ये क्या, दोनों मौसी सास और मनोरमा जी ने जाकर उनको घेर लिया। बड़ी मौसी सास ने भूमिका बनाना शुरू की, देखिए समधन जी, आपकी बेटी के ससुराल में शादी है, आपकी तरफ से तो कोई अच्छा सा ही शगुन बनता है ना। अचानक से हुए इस सवाल से निर्मला की मम्मी भी सक पका गई। उन्होंने कहा, जी समधन जी, हम लोग हमारी तरफ से पूरे ग्यारह सौ रुपए लिफाफे में दे रहे हैं। बस ग्यारह सौ रुपए। सुनते ही मनोरमा जी बीच में ही कहा, अरे क्या इज्जत रह जाएगी मेरी मेरे भाइयों के बीच में, अपना इतना सा ही दे रही हैं। लड़की का विवाह है तो कम से कम इक्कीस सौ रुपए तो दीजिए, और नहीं तो क्या समधन जी, आखिरकार हमारी बहन की भी तो इज्जत है, और सिर्फ शगुन का लिफाफा ही डालेंगे क्या? अरे लोग तो बेटियों को देने को तरसते हैं और आप हैं कि बेटी की ही ननद को देने में कंजूसी कर रही हैं। कम से कम एक ढंग का साड़ी और सुहाग का सामान तो लेकर आती उसके लिए। बड़ी मौसी ने कहा तो छोटी मौसी भी कहाँ पीछे रहने वाली थी। अब समधन जी कहाँ से सामान लेकर आएंगी? आप तो एक काम कीजिए समधन जी, इक्यावन सौ रुपए का लिफाफा दे दीजिए, आपका भी काम हो जाएगा और दीदी का भी मान सम्मान रह जाएगा। आखिर निर्मला की मम्मी कुछ कह नहीं पाई। एक बार निर्मला की तरफ देखा, बेटी का नया नया ससुराल था, इसीलिए ज्यादा कुछ कह नहीं पाई और चुपचाप लिफाफे में इक्यावन सौ रुपए रख दिए। तब भी निर्मला को बहुत बुरा लगा था। उसने इस बारे में सुधांशु से भी बात की, पर सुधांशु ने उसे ये कहकर चुप करवा दिया कि मम्मी गलत नहीं कह रही है, आखिर मेरे सास ससुर की भी तो यहाँ इज्जत है। निर्मला चुप हो गई। पिछली बार छोटे मामा जी के बेटे की शादी में तो तिल का तार बन गया था। तब शादी में पापा जी की तबीयत खराब होने के कारण मम्मी भी नहीं आ पाई थी। भाई अभी बहुत छोटा था, इसीलिए उसे नहीं भेजा। मम्मी के कहने पर निर्मला ने अपनी तरफ से ग्यारह सौ रुपए का लिफाफा दे दिया था। बस इसी बात को मनोरमा जी ने पकड़ लिया। ऐसे भी कौन सी ज्यादा तबीयत खराब हो गई तुम्हारे पापा की, थोड़ी देर के लिए ही आ जाते तो हमारा भी मान सम्मान रह जाता। ऊपर से बेटी को कह दिया लिफाफा डालने के लिए, और बेटी भी इतनी कंजूस की ग्यारह सौ रुपए डालकर आ गई। तब भी निर्मला कहना चाहती थी, पर उसे सुधांशु ने इशारे से चुप करा दिया था। अभी निर्मला ख्यालों में खोई हुई थी कि इतने में मनोरमा जी ने निर्मला को आवाज लगाई, अरे निर्मला बहू, जरा कमरे में तो आना, मौसी जी तुमसे कुछ जरूरी बात करना चाहती है। इससे पहले निर्मला उठकर अपनी सासू माँ के कमरे में जाती, उससे पहले ही उसका पति सुधांशु ने उसे इशारे से चुप रहने के लिए कहा, पर निर्मला तो तैयार बैठी थी। खैर, निर्मला उठकर मनोरमा जी के कमरे में गई तो बड़ी मौसी मनोरमा जी के साथ ही बैठी हुई थी। निर्मला को देखते ही मौसी बोली, आ निर्मला मेरे पास बैठे, तुझे तो पता ही है कि छोटी मौसी की बेटी की शादी तय हो गई है, अब हम तो बड़ी बहन ठहरी, तो जाहिर सी बात है कि हमारी तरफ से भी उन लोगों के लिए कपड़े जाएंगे। तुम भी इस परिवार में बहू हो, इस कारण से तुम्हारे मम्मी पापा को कह देना कि मौसी मौसा जी के लिए और उनकी बेटी के लिए कपड़े होने चाहिए, साथ ही कुछ ढंग का शगुन भी डाल दे। उनकी बात सुनते ही निर्मला ने कहा, पर मौसी जी मेरे मम्मी पापा क्या देंगे ये तो उनका निर्णय है ना, और उनकी तरफ से भला मौसी जी और मौसा जी के लिए कपड़े क्यों डालेंगे? निर्मला के इस सवाल पर मनोरमा जी तुनक कर बोली, हम तो तेरे माता पिता की इज्जत के लिए ही कह रहे हैं, बेटी के ससुराल में जितना दो उतना ही मान बढ़ता है, वरना हम तो क्या शौक चढ़ा है कि उनका मान बढ़ाए। ठीक है मम्मी जी, मान सम्मान अपनी जगह, पर मान सम्मान के नाम पर जबरदस्ती की मांग तो गलत है ना। वो जो देना चाहे उनका निर्णय है, मैं कुछ नहीं बोलूंगी, वरना वो लोग क्या सोचेंगे कि मेरे ससुराल वाले शगुन भी मांग मांग कर लेते हैं। निर्मला अपना निर्णय दो टुक जवाब में सुनाकर चली गई और मौसी सास अपना सा मुंह लेकर अपने अपने घर रवाना हो गई। मनोरमा जी ने दो तीन दिन तक निर्मला से ढंग से बात भी नहीं की। अक्सर इसी बात को लेकर निर्मला को सुना भी देती, पर निर्मला इस कान से सुनती और उस कान से निकाल देती, क्योंकि उसे पता था कि वक्त सबसे बड़ा जवाब देता है। अभी और बहुएं आई नहीं है, जब सभी बेटों की बहुएं आ जाएंगी तो अपने आप ही जवाब मिल जाएगा। और हुआ भी ऐसा ही, जैसे तैसे वक्त बीता और दोनों मौसी सास की भी बहुएं आ गई तो अपने आप ही मनोरमा जी को समझ में आ गया। जब उनके छोटे बेटे की शादी हुई और मौसी सास की बहुओं के परिवार की तरफ से पाँच सौ रुपए के लिफाफे में शगुन आए तो निर्मला ने मौसियों के सामने ही उन लिफाफा को खोला। अब तो ना मौसियों से कुछ बोलते बना और ना ही मनोरमा जी कुछ बोली। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को जरूर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। और इस कहानी पे आप लोगों के क्या रहे हमें comment करके ज़रूर बताना। हमारी कहानियाँ सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।